नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल कवरेज न्यूज और मैं हूँ आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। उत्तर प्रदेश में UPSI की भर्ती, कहना चाहूँगा विवादित, विवादित इसलिए कि परीक्षा के दौरान एसआईटी के द्वारा पेपर लीक होने की खबर, कई लोग जेल जाना, उस पर भर्ती का काम विधिवत चालू रखना, संदेह का घेरा। संदेह इसलिए कि उत्तर प्रदेश में कोई भी टेस्ट, कोई भी पेपर बिना आउट हुए नहीं कंफर्म हो पाता, बिना आउट हुए कंफर्म नहीं हो पाता। सत्ता में बैठे नुमाइंदे वो करते क्या हैं? एक भी परीक्षा सटीक नहीं करा पाते। आखिर क्यों? कोई सवाल करने वाला है? मीडिया के वो धुरंधर प्लेटफॉर्म्स जिन्हें सवाल आँखों में आँख डालकर पूछना चाहिए कि इन अभ्यर्थियों का क्या दोष है जो आज इस भीषण गर्मी में जब टेम्परेचर 50 के पास हो तो इको गार्डन में बैठे अपने शरीर को जला रहे हो। हम बात करेंगे अन्य मुद्दों पर। शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार पर हम कभी बात करने को एग्री नहीं होते। जिन मूलभूत साधनों से प्रदेश चलता है, देश चलता है, और सबसे बड़ा उस गरीब व्यक्ति का जो एक आस करता है कि मेरा बेटा उत्तर प्रदेश में रहकर कोई सरकारी कर्मचारी बन जाएगा, मेरा पिछले जमाने का पूरा कष्ट कट जाएगा, और वो बेसहारा इसी आस में एक दिन दम तोड़ देता है और उसका बेटा परीक्षा पास नहीं कर पाता है और वो उस लाइन में भी नहीं जाना जा पाता है जहाँ से शुरू होता है रोजगार का सिलसिला। महँगी कोचिंग, महँगी पढ़ाई और उसके बाद पेपर लीक, कहाँ जाए वो गरीब, कहाँ जाए वो, आज कौन से किस दरवाजे पर रोए। और सत्ता में बैठे सत्ताधारी दल बात सुनने को राजी नहीं है। पिछले कई दिनों से लखनऊ में धरना प्रदर्शन कर, कर रहे इन अभ्यर्थियों से सत्तारूढ़ दल के किसी भी नेता ने, किसी भी अधिकारी ने संपर्क साधकर यह नहीं पूछा कि आखिर आप बैठे क्यों हो, कौन है वो लोग। सुनने में आ रहा है लाखों का खेल हो रहा है। अरे ये कौन सा मंत्र है, 15 लाख 20 लाख सीट बेच दो। कौन है वो लोग, चर्चा क्यों, इस पर सवाल क्यों नहीं?
जब चाहो उस भर्ती को चालू रखो, जब चाहे रिजेक्ट कर दो, कोई सुनने वाला नहीं है। बड़ी बात है, आखिर लाखों लोगों का भविष्य अटका हुआ है और उस भर्ती पर जिसके कंधे पर पूरे प्रदेश की सुरक्षा व्यवस्था की कमान होती है और उस भर्ती को भी पारदर्शिता नहीं मिली। सवाल यह है, क्यों? पेपर लीक, सिस्टम लीक, गर्दन पे तलवार किसके पे रखी है? उस अभ्यर्थी के पे जिसने तैयारी की। कौन जवाबदेही तय करेगा? और आप ही की पुलिस, आप ही की एसआईटी उसमें कई लोगों को जेल भेज चुकी है, तब है ये हाल। कहने को बहुत कुछ है। सबसे पहले मैं बात करता हूं, हमारे साथ जुड़ रहे हैं सीनियर पत्रकार।